क्या Rohit Sharma को Suryakumar Yadav को टीम प्लेइंग 11 में लेना चाहिए? लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए?
मेरे ख्याल से तो लेंगे नहीं।
<laughs> ले, लेंगे नहीं एक अच्छा जवाब है। सवाल फिर भी यही था कि क्या लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए, क्योंकि इस सवाल का जो जवाब है वो थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स है। प्लेइंग 11 डिस्कस कर रहे हैं न्यूजीलैंड के अगेंस्ट जो team India one day series, जो तीन मैच की वनडे सीरीज है, उसमें पहले वनडे में क्या Team India की प्लेइंग 11 हो सकती है, ये डिस्कस कर रहे हैं। और यहां पर जो सबसे बड़ा सवाल है वो ये है कि Suryakumar Yadav फाइनली टीम में आएंगे या नहीं आएंगे, क्योंकि अब केएल राहुल इस टीम में नहीं है। <laughs>
बड़ा सवाल ये नहीं है कि Suryakumar Yadav आएंगे या नहीं आएंगे, बड़ा सवाल ये है कि क्या ये टीम बिना अपने सेंटर ऑफ ग्रेविटी के फंक्शन कर पाएगी?
हाँ। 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 केएल राहुल बिना केएल राहुल के ये टीम कैसे खेल पाएगी?
क्या बिना केएल, क्या ये टीम अपने आप को टीम भी समझ पाएगी अगर उसमें केएल राहुल ना हो?
राहुल नहीं हो, बिल्कुल। तो भाई केएल राहुल ने मांग ली है छुट्टी, अक्षर पटेल ने भी मांग ली है छुट्टी, तो ये <laughs> तो, तो, तो ये दो लोग नहीं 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 तो भाई केएल राहुल के छुट्टी मांगने से किसी को दिक्कत नहीं है।
मथुरा दास? प्रॉब्लम तो सबके घरों में होती है मथुरा दास।
सब लोग कह रहे हैं, फैंस कह रहे हैं, टीम मैनेजमेंट कह रही है भाई आप जाओ, कम से कम हमें कम गालियां सुनने को मिलेंगी।
ये इस बार शेट्टी अन्ना मथुरा दास की साइड है, मुझे यकीन सा नहीं हो रहा है।
भाई तो केएल राहुल और अक्षर पटेल बताया जा रहा है कि दोनों शादी के लिए छुट्टी ले रहे हैं, दोनों टीम में नहीं है। तो अब जो प्लेइंग 11 है, खास तौर पर जो जिस टीम जिस प्लेइंग 11 ने Sri Lanka को 3-0 से रौंदा था, अब न्यूजीलैंड के खिलाफ जब ये खेलेगी तो यहां पर क्या-क्या चेंजेस हो सकते हैं वो डिस्कस करने के लिए बैठे हुए हैं। सबसे बड़ी बात, अब नंबर 5 पर केएल राहुल नहीं है, तो केएल राहुल नहीं है, विकेट कीपर भी नहीं है, तो क्या <laughs>
हम्म, वाह, एक मिनट यार, सेलिब्रेट तो करने दो पहले, बड़ा अच्छा सा लग रहा है।
अरे नहीं, तो केएल राहुल नहीं है, विकेट कीपर थे वो भी नहीं है, तो क्या ईशान किशन जो कि ओपनर है, ओपनिंग पर आकर डबल सेंचुरी मारते हैं, क्या अब उनको कहा जाएगा कि भाई तू नंबर 5 पर खेल, या फिर उनसे ओपनिंग कराई जाएगी और शुभमन गिल जिन्होंने सेंचुरी मारी है उनसे कहा जाएगा आप रेस्ट कर लो?
देखो रेस्ट तो शुभमन गिल से नहीं कराएंगे ना, वो सेंचुरी मारी है उसने,
हाँ सही बात है। तो ईशान किशन से क्यों करा दिया था?
उसने डबल सेंचुरी मारी है।
अच्छा अच्छा, हाँ, लॉजिक, लॉजिक तो है।
ऐसे तो भाई कहीं पे भी ऐसा अच्छा लगता है क्या कोई जूनियर आता है अचानक से सीनियर के सर पे चढ़ के बैठता है, वो बोलता है डबल सेंचुरी।
हाँ हाँ हाँ, पर शुभमन गिल का जूनियर कैसे हो गया ईशान किशन, ये मुझे आज तक समझ में नहीं आया।
नहीं नहीं, आप Rohit Sharma की, आप उनको इग्नोर कर रहे हो।
अच्छा अच्छा अच्छा, आप Rohit Sharma को कैसे इग्नोर कर सकता हूं? उन्होंने इतने सालों से सेंचुरी नहीं मारी, उन्हें कौन इग्नोर कर सकता?
देखो जरा मुंह चढ़ा रहे हैं।
वो कह रहे हैं कि नहीं मारी सेंचुरी, नहीं मारी, कप्तान हूं मैं, ऐसी की तैसी तुम्हारी, कैसी बात कर रहे हो?
हाफ सेंचुरी यार देखो ओडीआई में तो फिर भी कम से कम एक डिसेंट टच में है, सेंचुरी आए ना आए, हाफ सेंचुरी वगैरह लग रही है।
हाँ हाँ
अभी पीछे भी इतना अच्छा अच्छा परफॉर्म करा उन्होंने।
हाँ हाँ, 2019 में मारी थी 5 सेंचुरी वर्ल्ड कप में। अब 2023 से पहले, 2023 के वर्ल्ड कप से पहले अरसा जमाना हो गया Rohit Sharma को सेंचुरी मारे हुए, 70-80 रन मारे हैं। तो मैं ये नहीं कह रहा कि फॉर्म से बाहर है, पर मैं कह रहा हूं सेंचुरी नहीं।
ठीक है ठीक है,
जब विराट, और ये बात ना सिर्फ मैं नहीं कह रहा, गौतम गंभीर साहब जानते हो आप, गौतम गंभीर साहब को बहुत गंभीर गंभीर बातें करते हैं, उन्हों है हाँ, उन्होंने ये उन्होंने उन्होंने ये कह दिया है कि भाई जब विराट कोहली की सेंचुरी पर इतना आपने हवा बना रखा था तो Rohit Sharma से भी तो वो सवाल पूछा जाना चाहिए ना, सेंचुरी कन्वर्ट तो नहीं हो रही ना सेंचुरी।
अरे सर is my favourite, मेरे लिए मैन ऑफ द मैच वही थे फाइनल के। यार ये यार ये कैसी लॉजिक वाली बात हुई?
देखो वो जिस पार्टी में मतलब काम करते हैं वो वहां पर वो कन्वर्ट को लेकर वो बड़ा ज्यादा वो है कि भाई कन्वर्ट नहीं हो रही सेंचुरी, आप मुझे बताओ कि गलत क्यों हो रहा है ये।
यार देखो, क्योंकि उस सेंचुरी को कन्वर्ट नहीं होने दिया जा रहा है शायद, मतलब वो कह रहे हैं कि आप टिके रहो, आपको कन्वर्ट नहीं होना है, चाहे अब ठीक है आगे क्या जाना।
हाँ। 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 हम्म। नहीं नहीं पर पर पर, पर खैर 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 Rohit Sharma अच्छे फॉर्म में दिख रहे हैं, इसमें कोई दो राय नहीं, रन भी ठीक ठाक मार रहे हैं, लेकिन अभी भी जो Rohit Sharma की वो जो डैडी हंड्रेड्स के लिए जो वो जाने जाते हैं वो सेंचुरीज बहुत टाइम से <laughs> डैडी हंड्रेड <laughs> जो चोक कर देते हैं ना वो दूसरी टीम को, और दूसरी टीम कहती है डैडी।
कौन से हंड्रेड, कौन से चौक में टू हंड्रेड, अच्छा ऐसा आ रहे हो
<laughs> हाँ हाँ वो वाले जो 200 और 100 वाले स्कोर हैं वो वाले Rohit Sharma के अभी देखने को नहीं मिल रहे हैं। पर हम प्लेइंग 11 की बात कर रहे थे, अगर आप प्लेइंग 11 की बात करो ओडीआईज की, तो क्या Suryakumar Yadav का मौका बनता हुआ दिखाई दे रहा है क्या?
क्या? हाँ यार मुझे तो दिखाई नहीं दे रहा है, क्योंकि एक एक करके अगर हम बात करते हैं कि कौन सी पोजीशन पे कौन खेल सकता है, तो एक बार वो भी डिस्कस कर लेते हैं।
हाँ बिल्कुल, शुरुआत कर लेते हैं ओपनिंग से। तो ओपनिंग के लिए Rohit Sharma और शुभमन गिल, यही यही ओपनिंग रहेगी, क्योंकि अभी जो Sri Lanka के अगेंस्ट जो तीन मैच की सीरीज थी उसमें धाकड़ ओपनिंग करी थी दोनों ने, बढ़िया बढ़िया अच्छा, और अच्छे टच में थे दोनों, तो वहां पर तो मुझे नहीं लगता कि टीम कोई छेड़छाड़ करना चाहेगी, और वो भी खासतौर पर तब जब शुभमन गिल के साथ एक विशेष लगाव है बीसीसीआई और टीम मैनेजमेंट को।
मेरे ख्याल से यही सही रहेंगे, अच्छे टच में थे दोनों ही, करेक्ट। ये नहीं बोलना था, मतलब आप खाली ये बोलो कि दोनों अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं।
अच्छा हाँ नहीं, अच्छा परफॉर्म तो देखो ईशान किशन भी कर रहे थे ना, लेकिन अच्छा
आ, आ ये नहीं बोलना था आपको, आपको खाली ये बोलना कि दोनों अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं।
नहीं पर, पर शुभमन गिल से प्यार है, लड़का बढ़िया खेलता है, वनडे में खिला रहे हैं उसको, अच्छा खेलता है और अच्छा परफॉर्म भी कर रहा है लगातार।
आपको भी प्यार है शुभमन गिल से,
नहीं सबको प्यार है शुभमन गिल से यार, शुभमन गिल बढ़िया लड़का है, पंजाबी लौंडा है, बढ़िया बढ़िया खेल रहा है यार।
इतना सारा प्यार है आपको, हैं?
नहीं नहीं मैं ये कह रहा हूँ कि लड़का अच्छा है और अच्छी बैटिंग भी, भी कर रहा है, बढ़िया भी लगता है।
ठीक है,
और देखा जाए तो जो वनडे की जो स्ट्राइक रेट होती है 110 115, उस स्ट्राइक रेट से रन मार रहा है, तो अच्छी अच्छी बैटिंग कर रहे हैं, तो वो तो देखो वही रहेगा।
हम्म बढ़िया।
नंबर तीन पर कौन आएगा?
विराट कोहली,
अब मैं पाकिस्तान के पिताजी निकलने वाला था मुंह से।
अरे यार वो भी एकदम सही होता।
<laughs> वो देखिए विराट कोहली आएंगे नंबर तीन पर, क्योंकि आपको पता ही है विराट कोहली is back. पिछले चार मैच में तीन सेंचुरी मार चुका है विराट कोहली, और भाई साहब ऐसी की तैसी मार दी है जितने भी लोगों की है।
बेन स्टोक्स, भाई साहब विराट के अंदर तो इतना मतलब मारने का गूदा आ गया एकदम से कि हेलीकॉप्टर शॉट तक मारा अगला बंदा।
हाँ आ गया बाहर, वो बोला मेरे मेरे बारे में बात कर रहे हो ब्रो, भाई तारीफ कर रहे हैं आपकी।
भाई ये ये तो चल खैर, विराट कोहली साहब हेलीकॉप्टर शॉट मार रहे हैं, माही भाई की तरह मार रहे हैं, धागे खोल रहे हैं, पता नहीं खोल तो बहुत कुछ रहे हैं वैसे <laughs> ऑपोजिशन के।
अच्छा खैर खैर मान है मतलब विराट, हाँ बिल्कुल वह हाँ। और विराट कोहली ने जिस तरीके से बढ़िया बैटिंग करी है नंबर तीन पर, और मतलब इस इससे अच्छी कोई बात नहीं हो सकती कि जिस साल इंडिया के अंदर वर्ल्ड कप है 50 ओवर Cricket का, उसमें 50 ओवर Cricket में धमाल मचा रखा है विराट कोहली ने, चार मैच में तीन सेंचुरी, मजा आ गया।
यार टॉप थ्री इंडिया के अगर थोड़े सॉल्व होते दिख रहे हैं, मुझे तो वर्ल्ड कप भी आता हुआ दिख रहा है, ट्रोल ना कर देना, और बाकी तीनों को थू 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 ऐसे नजर नहीं लगती है।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल हाँ। तो जब 2015 में और 2019 में खास तौर पर जो वर्ल्ड कप Team India के पास नहीं आया था तो सबसे बड़ी प्रॉब्लम थी नंबर चार बैट्समैन नहीं मिल रहा था। यहां पर नंबर चार बैट्समैन हमारे पास है श्रेयस अय्यर।
हाँ।
अभी तक नंबर चार का जो स्पॉट है वो सील कर चुके हैं, जैसे कि अजिंक्य रहाणे कर चुके थे दो हज़ार उन्नीस, अजिंक्य रहाणे कह रहा हूं, अंबाती रायडू कर चुके थे 2019 के वर्ल्ड कप में।
करेक्ट,
अभी तक, हाँ मैं कह रहा हूं, देखो अभी तक सील कर चुके हैं, आगे का पता नहीं।
ऐसे आ रहे हो, ऐसे आ रहे हो। आप पीवीआर से थ्री डी चश्मे खरीद के लाए थे, इसीलिए लाए थे।
<laughs> बिल्कुल
आपको यहाँ पे कौन सा थ्री डी प्लेयर दिख रहे हैं?
नहीं नहीं, पर मैं ये कह रहा हूं कि श्रेयस अय्यर नंबर चार पर खेलेंगे, नंबर चार पर बढ़िया बैटिंग कर रहे हैं। तो भाई अब नंबर पांच का मसला है, वहां पर केएल राहुल थे जिनको विकेट कीपर बनाया गया था, अब नंबर अब यहां पर केएल राहुल नहीं है, तो क्या ईशान किशन को नंबर पांच पर बैटिंग कराई जाए, क्योंकि विकेट कीपर तो खिलाना जरूरी है ना।
हाँ। देखिए करेक्ट है, मतलब आप एक वर्ल्ड क्लास विकेट कीपर के बदले एक टुच्चा विकेट कीपर भले लेके आ जाओ, लेकिन विकेट कीपर तो बहुत जरूरी होता है।
हाँ।
इसीलिए केएल राहुल जैसे लेजेंडरी विकेट कीपर के बदले हमें एक छोटे मोटे एक यूजुअल एवरेज ईशान किशन, बताइए
हाँ। हाँ, एक ऐसा विकेट कीपर जो कि अच्छी विकेट कीपिंग भी कर लेता है, पूरे ग्राउंड में जाकर भाई साहब वो कैच ले लेता है, दस्तानों में जाकर बैटिंग में 200 भी बना लेता है।
बैटिंग में 200 भी बना देता है, ए, छोटी बात है,
तो ऐसी छोटी बातें करने वाला विकेट कीपर हो सकता है टीम में आ जाए।
चाहिए तो चाहिए, देखिए जो चाहिए तो है ना,
तो क्या हुआ अगर वो ओपनिंग करता है, उसे नंबर पांच पर खिला लेंगे, वो फेल हो गया अगर वो उसके वो होते तो बाहर निकाल देंगे, जब हिट हो जाता तो भी तो बाहर ही निकालते हैं।
फेल हो गया तो बाहर निकाल देंगे, और क्या हो गया। तो ये मैं यही तो कह रहा हूं।
तो तो कोई को, कोई कोई किसी भी तरीके का हमें कोई पाप नहीं चढ़ेगा किसी को।
नहीं, हमें हमें देखिए कोई ऐसा प्यार भी नहीं है, एक कोई अच्छा प्लेयर होता रहे अपने घर में हो, हमें क्या फर्क पड़ता है।
<laughs> ये बीसीसीआई बीसीसीआई बन गए आप।
ये बीसीसीआई है, आ, नहीं नहीं मैं वैसे कह रहा हूँ, बीसीसीआई का अपना एक इक्वेशन है, एक अपने उनके परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन है,
अच्छा अच्छा, अपना अपना वो है बिल्कुल। तो भाई नंबर पांच पर यहां पर हमें ऐसा लग रहा है कि ईशान किशन खेलेंगे, क्योंकि केएस भरत भी टीम में है, लेकिन केएस भरत ईशा बहुत बार टीम में रहते हैं, उनको वो मैं, वो टीम में आते हैं प्लेइंग इलेवन में नहीं, वो सलमान भाई की तरह कहते हैं दिल में आता हूँ दिमाग में नहीं, वो कहते हैं कि सोलह में आता हूँ ग्यारह में नहीं।
बहुत बार टीम में रहते हैं, स, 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 समझ में नहीं आता।
हाँ
नहीं वो तो वैसे भी जब वो आते हैं ना तो उनको कोच खुद बाहर निकल के कहते हैं तो दिल में आ रहा है समझ में नहीं, इसलिए तेरे को नहीं लेना मैंने।
<laughs> समझ में नहीं आ रहा। तो भाई केएस भरत भले ही टीम में है, पर मुझे लगता है कि ईशान किशन ही होंगे जो नंबर पांच पर खेलेंगे। नंबर छह पर आपको पता ही है Hardik Pandya खेलते हैं, वाइस कैप्टन है।
वाइस कप्तान है क्योंकि, लेकिन बैटिंग वो करे ना करे अच्छी,
नहीं नहीं, उससे अच्छी बैटिंग का उन्होंने कोई ठेका नहीं ले रखा, क्योंकि Hardik Pandya का कोई रिप्लेसमेंट नहीं है Team India के पास, इसलिए वो बैटिंग और बॉलिंग अकेला, वो फास्ट बॉलिंग ऑलराउंडर इकलौते हैं, तो उनके पास कोई थ्रेट नहीं है।
करेक्ट है। ओ देखिए उनके पास और काम भी होते हैं, स्टंप माइक पे जाके अपने फेलो प्लेयर्स पे, मतलब उनसे
बात करना, लोगों से कहना कि तू पानी नहीं लेकर आया, पिछले पिछले ओवर में पानी मांगा था।
मैं पिछले चिल्ला रहा था मैं ऐसे, मतलब उनके और काम भी है।
हाँ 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 बिल्कुल बिल्कुल।
देखिए
तो मतलब इस तरीके से वो रहेंगे नंबर छह पर। नंबर सात पर अब अक्षर पटेल नहीं है, तो कौन सा स्पिन बॉलिंग ऑलराउंडर हो सकता है? वो होगा वॉशिंगटन सुंदर।
क्या बात कर रहे हो,
ऑल्दो वॉशिंगटन सुंदर को इस टीम में बहुत पहले होना चाहिए था, लेकिन वॉशिंगटन सुंदर अब फाइनली, क्योंकि उनका कंपटीशन है शाहबाज अहमद से, तो मुझे लगता है कि वॉशिंगटन सुंदर ही टीम में आएंगे।
अच्छा हाँ करेक्ट,
वॉशिंगटन सुंदर बिल्कुल,
पहले फर्स्ट चॉइस वही रहेंगे क्योंकि एक अच्छा एक्सपीरियंस था, ऊपर से न्यूजीलैंड के अंदर ही ये न्यूजीलैंड की बहुत ही बखियां उधेड़ के आए थे, सब कुछ करके आए थे।
हाँ बिल्कुल। तो वॉशिंगटन सुंदर नंबर सात पर। अब आठ नौ दस ग्यारह पर आपको चार बॉलर खिलाने पड़ेंगे, तो Suryakumar Yadav की तो देखिए जगह इस वजह से बन नहीं रही।
करेक्ट है,
लेकिन बड़ा सवाल है जो स्पिनर होगा, क्या कुलदीप यादव अब Team India के नंबर वन स्पिनर बन गए हैं, युजवेंद्र चहल से आगे पहुंच गए हैं?
हाँ जी बिल्कुल।
नहीं, ये आपको लग रहा है, बीसीसीआई को ऐसा लग रहा है, ये आप मानते हो?
नहीं नहीं नहीं, मैं ये कह रहा हूँ कि वो कुलदीप यादव नंबर वन स्पिनर बन गए, सेलेक्ट यूज ही होंगे, वो खिलाएंगे युजवेंद्र चहल को, बिकॉज रीले भी तो बनानी है।
हाँ हाँ <laughs> हाँ हाँ चहल को, हाँ रीले भी बनानी है और कुलदीप यादव की भी एक हिस्ट्री रही है, बढ़िया प्रदर्शन करो, मैन ऑफ द मैच हो, अगले मैच से हम आपको ड्रॉप कर देंगे। तो, तो, तो यहां पर दो मैच में आप अच्छा कर गए, बिल्कुल।
यहां तो दो दो मैच में अच्छा कर गया अगला बंदा, बताइए दो मैच लगातार खिलाए हैं कुलदीप यादव को, बच्चे की जान लेगा अब इससे ज्यादा।
बताओ बताओ और क्या, इससे ज्यादा मौका इस, हाँ नहीं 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 नहीं, और
इसको क्या लगता, इसको क्या लगता है कुलदीप यादव को ये मेन मेन स्टे बनेगा टीम के अंदर, ये परमानेंट सीट लेगा टीम के अंदर? इसको लग रहा है विराट कोहली कैप्टन है।
तो क्या नहीं नहीं, और इसको क्या लग रहा है कि ये क्या मतलब ये बीच में आएगा, पचास ओवर के जो बीच में जो मिडिल ओवर्स में टीम India को जो विकेट नहीं मिलते वहां पर ये विकेट दिला देता है।
हाँ हाँ,
प्रॉब्लम सॉल्व थोड़ी करनी है हमें यार, हम हम अभी वो बनाए रखेंगे, शायद चहल को मौका मिले, लेकिन मतलब मेरा दिल ऐसा कह रहा है कि शायद कुलदीप यादव स्पिनर को सिलेक्ट करना चाहिए, ये मैं कह सकता हूं।
अबे बनाए रखना है, को सेलेक्ट करना चाहिए।
अब आते हैं नौ दस ग्यारह, तीन फास्ट बॉलर खिलाती है ज्यादातर Team India.
हाँ,
तो इसमें आ, तीनों हमारे जो प्लेयर हैं, मोहम्मद शमी, मोहम्मद सिराज और मोहम्मद उमरान मलिक।
मोहम्मद कहाँ है वो?
अरे तो मैं कह रहा हूं कि लगा दीजिए, कोई बुरा थोड़ी मान रहे हैं, पर हाँ, तो ये तीन प्लेयर्स आपकी फास्ट बॉलर होंगे, शमी, सिराज और उमरान मलिक।
अच्छा वैसे नहीं ठीक है, कोई बात नहीं,
और मुझे तो लगता है उमरान मलिक को अभी लंबा मौका दिया जाना चाहिए। क्या थंडरबोल्ट मार रहे हैं बीच बीच में, डेढ़ सौ डेढ़ सौ की स्पीड की, एक सौ पैंतालीस, एक सौ छियालीस वाली।
देना भी चाहिए क्योंकि सर एक सौ छप्पन सर।
और सिराज ने जिस तरीके से बॉलिंग करी है पिछले मैच में, जो Sri Lanka के अगेंस्ट जो थर्ड मैच था, पूरे दस ओवर ऑन द ट्रॉट डाल दिए, मतलब वो भी गजब जिस तरीके से।
ये सिराज तो यार कमाल, मतलब विकेटों पे विकेटें ले रहा है ये बंदा, स्ट्राइक बॉलर बन के एकदम से निकला अचानक से फॉर्म।
हाँ बिल्कुल,
लोग मीम चला रहे हैं, कहते हैं भाई गिराना हो अगर मियाँ भाई की तरह तो उठाना भी बाद में मियाँ भाई की तरह, मतलब ऐसे ऐसे बातें लिख रहे हैं,
हाँ हाँ भाई की तरह, बिल्कुल बिल्कुल जबरदस्त। तो और शमी होंगे जो कि मतलब जो आपके इस फास्ट बॉलिंग जो डिपार्टमेंट को थोड़ा सा एक्सपीरियंस देंगे। तो कहने वाली बात यह है कि हमें तो लॉजिक और जो Team India जिस तरीके से सिलेक्ट करती है उस हिसाब से Suryakumar Yadav दिखाई नहीं दे रहे प्लेइंग इलेवन में।
दिखाई तो नहीं दे रहे।
अगर आपको लगता है कि Suryakumar Yadav Playing 11 में होने चाहिए तो किस तरीके से होने चाहिए, क्या होनी चाहिए प्लेइंग 11, ये आप कमेंट बॉक्स में तुरंत लिख दो, जल्दी से लिख दो, हम उस कमेंट बॉक्स को पढ़ेंगे, थोड़ा सा समझते हैं, और जिस दिन मैच है उस दिन एक बार लाइव करके देखते हैं कि भाई क्या टीम वहां पर पहुंच रही है या नहीं पहुंच रही। क्या कहते हो?
आप इशारे मत करो पहले तो।
अच्छा, नहीं कर रहा मैं इशारे।
हाँ मैं वो अभिषेक मनचंदा, Uncut.
मेरा नाम है चयन रस्तोगी और आप देख रहे हैं uncut.